आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेश्चिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ डाउनलोड नाओ इसक्वेश्चिन में दिया है कि अपरेंट वीट अफन अब्जेक्ट उन दे सर्फेस अफ मून विल बीवाट इप अमास ऑफ ऑब्जेक्ट ठीक्ट सब्सक्राइए मास अपजेक्ट अड captive य लेकिट डेक्स अड्य श्रीट में वीडियो रस्पेक्टीन को पनको पता कि टा कोई लिक वरा होता है तो और पेब्जेक्ट उसमें में और वो जोता है तो उसपे ऊपर किस ट्रा दो वानफ परके लगता हुदर ठीक है force of buoyancy यहां इसको पंद ऐसे लिख रहता है force of buoyancy तो force of buoyancy की value क्या होती है वो होती है g into weight of water displaced sorry mass of water displaced तो वो दे रखा यहां पर बाए तो यह force है ठीक है इस force से और इसके नीचे क्या लगता है नीचे mg लगता है तो देखो इसका total weight जो apparent weight पानी के अंदर है वो क्या होगा mg माइनस y g यह होगा इसका weight तो यह weight है और इसको अगर अपन g से divide करतेंगे तो इसका mass आ जाएगा यानि कि m-y और m की value अपन बुद दे रखी है एक्स तो उसको अपन लिख सकते हैं एक्स-y और यह है value मास की object की मास की in water ठीक है तो अब अपन को अदिया होए कि अपन को apparent weight निकालना है मून पर apparent weight मतलब अपन में मतलब जब मून पर इसको liquid में डुबएंगे तब कितना weight होगा weight ठीक है mass नहीं weight तो सबसे पहले mass तो constant रहता है क्योंकि mass एक physical property है वह कहीं mass on moon into gravity of moon तो अपन को बता है कि gravity of moon जो होती है वह gravity of earth यानि कि g upon 6 होती है ठीक है तो यहाँ पर simply weight of moon weight on moon क्या जाएगा x-y into g upon 6 ठीक है तो यह हो जाएगा apparent weight on moon so option option 2 is correct Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट आउट्स आच चार्सो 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 पर